नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आपको एक Right angle triangle यानी कि एक समकोण त्रिभुज दिया गया है और ऐसे चार समकोण त्रिभुज आपको दिए गए हैं, लेकिन इनको इस प्रकार से अरेंज किया गया है। यहाँ पर आपको जो साइड की जो लेंथ दी गई है वो एक समकोण त्रिभुज की कर्ण की माप है तीन, या हम कह सकते हैं एक right angle triangle के हाइपोटेनियस की वैल्यू दी है आपको थ्री, और ये जो एक्स्ट्रा लेंथ आपको दी है इसकी वैल्यू आपको दे रखी है कितनी, वन। अब आपको जो है निकालना है वो निकालना है एक right angle triangle यानी कि एक समकोण त्रिभुज का एरिया आपको निकालना है। अब ये कैसे निकलेगा, देखिए अब इसके दो तरीके हैं। एक तो हम बात करेंगे एक लंबे और कठिन मेथड की और दूसरी बात करेंगे एक शॉर्ट ट्रिक की। तो पहले एक जो लॉन्ग मेथड है उसको समझ लेते हैं। जो एक्चुअल लॉन्ग मेथड है वो कैसे हो सकता है, देखिए आपको यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज की अगर हम बात करें तो इसकी जो हाइपोटेनियस की वैल्यू आपको थ्री दे रखी है, और अगर इस समकोण त्रिभुज की हम बात करें तो यहाँ पर हमने ये लेंथ मान ली, ये लंबी वाली ए और ये छोटी वाली हमने मान ली बी, ठीक है ना। तो अगर लंबी वाली ए इसमें है तो इस नीचे के समकोण त्रिभुज में भी लंबी वाली ए होगी। तो लंबी भुजा को फिर से अगर हम ए वैल्यू दें तो अब यहां से यहां तक आप तुलना कीजिए तो ए इक्वल टू क्या आ गया, बी प्लस वन आ गया। और एक समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस इक्वेशन लगती है तो वहां उसके according A square plus B square equal to कर्ण का वर्ग यानी कि थ्री स्क्वायर, यहाँ पर ये वैल्यू आ जाएगी। तो ये दो इक्वेशन हो गई, इससे आप ए और बी की वैल्यू निकालेंगे और उसके बाद एक समकोण त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र लगाते हैं एक बटा दो ए इंटू बी। इससे जो है एक समकोण त्रिभुज का एरिया निकल आएगा, ठीक है ना। देखिए हम इसको कहीं से भी डायरेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज की कर्ण की भुजा तीन दी है। अगर इसके अलावा कोई और दी होती, जैसे पांच दी होती, तो एक जो समकोण त्रिक जो होता है उसके अकॉर्डिंग बाकी दोनों भुजाएं तीन और चार आ जाती और वो आसानी से आप उसको कर लेते, लेकिन इसमें ऐसा नहीं हो सकता। तो इस मेथड से अगर हम करते हैं तो एक लॉन्ग और मैसी मेथड है, आसानी से नहीं होगा। बात हम करते हैं इसकी अब शॉर्ट ट्रिक की। तो देखिए दूसरी शॉर्ट ट्रिक अब इसकी क्या है। देखिए शॉर्ट ट्रिक को समझने के लिए ये जो आकृति यहाँ पर आपको दी गई है इसको हम थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं। ये सभी समकोण त्रिभुज को अगर हम थोड़ा सा एडजस्ट करें तो देखें क्या होता है। देखिए ये समकोण त्रिभुज दूसरा और तीसरा, चलिए अब ये समकोण त्रिभुज को हमने एडजस्ट जैसे ही किया, इनके स्थान परिवर्तित करके एक नई आकृति बनी। और अब ध्यान से देखिए तो ये पूरी जो नई आकृति है वो क्या बन गया, एक वर्ग बन गया, जिस वर्ग की जो साइड है वो कितनी है, थ्री है। तो एक वर्ग का, एक स्क्वायर का एरिया क्या होता है, वो होता है।
साइड का स्क्वायर भुजा का वर्ग, और भुजा यहाँ पर तीन है तो तीन का वर्ग कितना आ जाएगा, नौ। तो नौ जो है इस कंप्लीट बड़े स्क्वायर का एरिया आ गया, और एक स्क्वायर इसमें बीच में है। तो अगर हम बीच वाले स्क्वायर को देखें तो जो एक्स्ट्रा लेंथ थी वन, वो इस बीच वाले स्क्वायर की साइड बन गई। तो इस बीच वाले स्क्वायर का एरिया क्या आएगा, तो स्क्वायर का एरिया फिर से वही साइड का वर्ग है ना, भुजा का वर्ग। तो यहाँ वन है तो वन का स्क्वायर वन ही आएगा। तो यहाँ बड़े स्क्वायर और छोटे स्क्वायर का डिफरेंस अगर हम निकालते हैं तो क्या निकल कर आया, एट। यानी कि एट यहाँ पर इन चारों स्क्वायर के एरिया का टोटल हो गया। और हमको चाहिए एक चारों राइट एंगल, सॉरी है ना, आ, चार राइट एंगल ट्रायंगल के एरिया क्या निकल के आया, चारों का टोटल एट आया। और हमको चाहिए एक राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, डिवाइडेड बाई फोर करेंगे, है ना। तो कितना निकल के आया, टू। यानी कि एक राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया क्या आया, टू। तो है ना इजी तरीका, बस केवल आपको उस डिजाइन को, उस पैटर्न को समझने की जरूरत है। वो पैटर्न आपसे क्या कह रहा है वो आप अगर आसानी से समझ जाती हैं तो ये सवाल आपके लिए बहुत ईजी बनते हैं। इस प्रकार के सवाल आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते हैं और वहां पर जो है आपको वो पैटर्न समझ में नहीं आता है तो चीजें हार्ड हो जाती हैं। अगर आप पैटर्न को डिकोड कर लेती हैं तो चीजें आपके लिए बहुत ही ईजी रहती हैं। तो इसी प्रकार के और भी शानदार क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Thanks to watch, good bye, जय हिंद, जय भारत।